Have you ever heard of चोरी का सामान बीइंग रिकवर्ड इन india? हर दिन कोई ना कोई आके दिल्ली के बीच में पार्लियामेंट के दो किलोमीटर बाहर आके बैठता है, ट्रैक्टर आ, आता है, पुलिस को मारता है पार्लियामेंट के बा, बाहर, आप कुछ नहीं कर पा रहे हो। 45% of India is malnourished. आप रूरल एरिया में जाओ, गांव के अंदर आप देखोगे जितना ज़्यादा रूरल है उतना हाइट कम होते जाता है। हमारे जो ड्रीम्स हैं, हमारे जो सपने हैं और जो हमारी सच्चाई है उसमें बहुत अंतर है।
I disagree. अमेरिका को जिस चीज़ को करने में चालीस साल लगे, india ने वो आठ सालों के अंदर अंदर कर दिया।
करेक्ट।
अमेरिका में पहले सबको पर्चा दिया जाता था, फिर पहले बर्थ सर्टिफिकेट गेम आया।
हम्म
india ने डायरेक्ट ही आधार कार्ड दे दी।
हम्म
फाइनेंस सिस्टम, टेलीकम्युनिकेशन, जो चीज़ अगेन अमेरिका में बीस साल लगे वो india में चार साल में जियो ने ख़त्म कर दी।
हम्म right.
तो ऐसे बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें जो india मुझे लगता है लीप फ्रॉग कर जाएगी। हम गुड न्यूज़ सोसाइटी होने के बाद भी जीत जाएंगे। हम सब ये बात करते हैं कि वर्ल्ड की नेक्स्ट सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी india में है। हम सबको ये बिलीव है कि india में अब जो सपने देखेंगे वो पूरे हो जाएंगे इसी डेकेड में। एंड पूरी दुनिया को ये लगता है कि india में अब पैसे लगाने पे india की सबसे ज़्यादा ग्रोथ होगी और उनके पैसे की भी सबसे ज़्यादा ग्रोथ होगी। लेकिन india के चैलेंजेस क्या क्या हैं, india में क्या काम ढंग से हो रहा है और क्या काम नहीं ढंग से हो रहा है, india में ऐसी कौन कौन सी स्पेसेस हैं जो ब्लाइंड स्पॉट्स हैं जहाँ पे आप और मैं उस प्रॉब्लम को समझ के वहाँ पे बहुत काम कर सकते हैं ताकि हम ये समझ पाएँ कि यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है। और india में ऐसी कौन कौन सी जगह है जो ऊपर से बहुत अच्छी लगती है लेकिन अंदर से जाके घुस के देखने पे पता चलता है कि ओ, यहाँ पे हम अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं। तो आज का पॉडकास्ट इसके बारे में, the problems, the solutions and understanding of complete India. Today's show is with Abhijit Iyer Mitra, who is one of the most sought after minds, I would say one of the most sought after political minds, who is not only a strategist but an observant of how the country functions and how the top leaders in country functions as well. And, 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 आपको पता है कि Raj Shamani clips and Raj Shamani shorts channel जाके सब्सक्राइब करना है, क्योंकि बहुत कम समय में आप ये पूरे बड़े पॉडकास्ट की छोटी छोटी क्लिप्स देख सकते हो जो आपको एक बेहतर लीडर और india को बेहतर तरीके से समझने में हेल्प करेगा। Enjoy the show. So many little things. Maybe I'll sound naive in asking these questions because you do this for living and you understand this, you're a buff. For me, I'm talking on behalf of like a very general public, and these are gonna be naive questions. So bear with me if anything's naive, just, just let me know, right?
Sure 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 sure.
It's very basic questions, right? One of them is, बात करते हैं india की, मुझे ना आसपास की कंट्री से हमारी क्या रिलेशनशिप है उससे बात करनी है।
हम्म
तो india की बात करते हैं russia से, ठीक है।
ठीक।
तो russia ने वॉर किया यूक्रेन पे एंड पूरे वर्ल्ड ने बोला कि ये गलत है, जो गलत था, और उन्होंने बोला कि हम इनका साथ नहीं देंगे।
हम्म हम्म।
ठीक है, अब क्या हुआ कैसे हुआ वो सब पे बात में आते हैं, बट उन्होंने बोला नहीं। india ने कोई कमेंट नहीं किया, india स्टेड अवे।
जी।
ठीक है, india का एक रीज़न था कि हमें russia से बहुत ट्रेड करना है, russia से बहुत चीज़ें चाहिए, right.
हम्म।
But what do you think, what is your view कि हम russia से इतनी स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप क्यों मेंटेन करके रखते हैं?
So you know let me explain this in the simplest possible Bombay neighbourhood way.
Okay.
आपके कोई भाई बहन है?
हम्म।
अगर आपने भाई या बहन ने आपको अगर चांटा मारा, आप दोनों के बीच में लड़ाई होगा, मम्मी पापा उसमें शामिल होंगे, wives, husbands, daughters, whatever will get involved in it, okay. अब अगर कल मुकेश अंबानी ने जाके आनंद महिंद्रा को एक थप्पड़ मारा, आप क्या करोगे?
हम्म।
सब फैमिली की तरह पिज्जा ऑर्डर करोगे, कोका कोला ऑर्डर करके टीवी पे देखोगे, हो ये जो हुआ कितना बुरा हुआ, हो ऐसे कर दिया, वेरी सैड, ऐसे नहीं करना था। It's like that.
हाँ।
ये हमारा झगड़ा नहीं है। हम उसको टीवी पे बैठ के देखेंगे, बोलेंगे बच्चे ऐसे नहीं करना था, सॉरी बच्चे नहीं, मुकेश भाई ऐसे नहीं करना था, आनंद भाई जो आपने भी किया था ये गलत था, आपको नहीं करना था, पर मुकेश भाई आपने क्यों थप्पड़ मारा? बस not that Mukesh Ambani is even listening to us और Anand Mahindra is listening to us, okay, but this is the Indian mentality, ठीक है।
हम्म।
Now how does Mukesh Ambani और Anand Mahindra affect us? Those trucks that delivered everything to our house, they might be Mahindra products.
हम्म।
हमारा फ़ोन जियो का होगा, ठीक है, हमारा इंटरनेट जियो फाइबर नेट होगा, ठीक है, आ, वो गौतम अदानी का होगा, ठीक है।
वो ट्रक में जो ऑयल डल रहा होगा वो जियो का होगा। <laughs> Okay.
तो that is how it affects us. So ये जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है, it completely explains on principle we must condemn Mukesh Ambani की अगर मुकेश अंबानी ने आज आनंद महिंद्रा को थप्पड़ मारा तो कल मुकेश अंबानी मेरे को भी थप्पड़ मार सकता है, इसीलिए मैं बोलूंगा कि आपने जो किया गलत किया, और उससे ज्यादा मैं कुछ नहीं करूंगा।
एग्जैक्टली.
मैं ये नहीं जाके कि आंतिल्ला के बाहर जाके मुकेश अंबानी हाय हाय मुकेश अंबानी देश के दुश्मन करके मैं बैठ जाऊंगा उधर, ठीक है ना। Not that he even care. So हमारा रूस के साथ सिचुएशन यही है। रूस हमारे से, मॉस्को हमारे से क्या पाँच हज़ार किलोमीटर दूर है, कीव हमारे से क्या साढ़े तीन चार हज़ार किलोमीटर दूर। भाई वो दोनों लड़ रहे हैं, हमारा क्या लेना देना। आपने देखा होगा हिंदुस्तान के रास्ते में भी जब कोई एक्सीडेंट होता है, सब उधर जैम लगता है, पर जैम में कोई भी उसको मदद करने नहीं जा रहा है। सब दे, जाके देख रहे हैं, टांग टूटी ना, बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, तूने मेरे को ओवरटेक किया था ना, बहुत अच्छा हुआ तेरे को, या सो सैड, टांग टूट गया, बस यही रिएक्शंस होंगे। Have you seen anybody get out of the car to go help them? Very few people.
Yeah, very few.
But in this case it's not a bad thing because this does not involve us.
और and this is like getting involved in Mukesh Ambani और आनंद महिंद्रा का fight. They can fight each other, पर एक चींटी को कभी भी दो हाथियों के, not that I am saying कि हम, I mean Ukraine is nothing compare to us, fine, but ये हमारा मामला नहीं है। दूसरों के आ, मामले में क्यों दखल दे रहे हैं?
मामले में टांग में।
ठीक है,
पर ऐसा नहीं है कि ऐसी अगर बड़ी कंट्रीज, ओके, छोटी छोटी कंट्रीज को अटैक करेंगी वो और बड़ी हो जाएगी, तो फिर वापस एक कॉलोनिज्म स्टार्ट हो जाएगा, right?
हम्म, absolutely, that is the important question here. Now इसमें प्रिंसिपल्स का दो ये है। वन इज कि Russia has no right to go invade another country जब वो खुद अपने डिसीजंस ले रहा है, ठीक है ना।
एब्सोल्यूट।
अब समझ लो, वही मुंबई फ्लैट में, वही सोसाइटी में हम दोनों रहते हैं, ठीक है।
हम्म
हम दोनों की दुश्मनी है क्योंकि आप तब से बोले जा रहे हो कि आप बंदूक लेके मेरे को मारने वाले हो।
हम्म
अब मैं कब तक वेट करूंगा? जब तक आपने बंदूक खरीद के, उसके बुलेट खरीद के मेरे दरवाजे पे बंदूक के साथ खड़े हो रहे हो, या जैसे ही मेरे को पता चला कि आपने बेरेटा का एक पिस्तौल ले लिया है, तभी मैं आके आपको अभी घर में आके आ, आपने डिपॉजिट दे रखा है, अभी आपको वो बंदूक मिला नहीं है, मैं अभी आके तुमको अच्छी तरह से पीटता हूँ। वैसे I am three times your size, you might be stronger than me but I am three times your size. So मैं आके आपके आप पे बैठूंगा और थोड़ा जंप करूंगा तो वो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की तरह आपको आप कुचाले जाओगे। मैं सुमो रेसलर और आप आ, ये, ठीक है। So this is what Russia faced. Ukraine, मैं नेटो का मेंबर बनूंगा, नेटो का मेंबर बनूंगा, नेटो का मेंबर बनूंगा। उसी टाइम पे आप अपने रूसी माइनॉरिटी पे जुल्म के बाद जुल्म के बाद जुल्म किए जा रहे हो, ठीक है। उसके बाद आपका सरकार पूरे इलीगल तरीके से चेंज होता है वो मैदान रेवोल्यूशन में। कू था, it was basically a coup. जब अमेरिका में होता है बोलते हैं ओ ट्रंप ने ये करवा दिया जनवरी सिक्स, ये यूक्रेन में क्या हुआ था भाई? Totally illegal take over of power था।
हम्म
अभी तक जिन लोगों ने ओडेसा में जो फिफ्टी टू रशियंस को जिंदा जलाया गया था, हमको पता है वो सब किसने किया था, वो सरकार के पार्ट हुए हैं, उन पे कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है। तो ये जब होते हुए आप समझ लो कि आपके बच्चे को किसी आपके पड़ोसी ने मारा, मार डाला, जिंदा जला डाला, और वो बंदूक खरीद रहा है, बंदूक का नाम है नेटो।
हम्म
आप बैठ के क्या करोगे? और पुलिस कुछ नहीं कर रही है, आप क्या करोगे?
So when you look at it deep down, this is why India का हमेशा पोजीशन रहा है, हम कभी भी किसी भी अलायंस का भाग नहीं बनेंगे, क्योंकि अलायंस का भाग बनना, जब हम बोलते हैं अरे अलायंस में क्या होता है यार, ये बस बोल रहे हैं कि अगर you know किसी ने आके हमको पीटा, हम दोनों एक साथ हैं। नहीं, अलायंस एक बंदूक है, इसीलिए हम बोलते हैं अलायंस नहीं चाहिए। ठीक है, so it is also a principled position on India's part कि हम समझ सकते हैं कि रूस कहां से आ रहा है, रूस ने किया जो गलत किया, ठीक है, जब मैं आके आपको बंदूक खरीदने से पहले मारा, गलत किया, ठीक है, I will go to jail for that,
गलत किया। hmm
but what Ukraine was doing also was not right, क्योंकि पिछले 2014 से जब वो मैदान शुरू हुआ था से अब तक 14 से 15 हजार रूसियों को मार डाला गया है वो डॉनबास रीजन में। कोई भी उसके बारे में बात नहीं करता है। तो वो ऑन गोइंग अत्याचार था।
हम्म।
और आप कितनी देर, हम बांग्लादेश में बैठ के देखने वाले थे कि सब उधर जो दस मिलियन हिंदूज हैं मारे जाएंगे। एक बार हमने बोल दिया, फिर बस इतना, और इसके बाद नहीं। हमने लक्ष्मण रेखा खींच दी ना, शूर्पणखा तो इधर तक आ सकती है, पर उसको पार अगर किया, sorry Ravan, I am confusing my analogies now, पर but we drew a Lakshman Rekha and when it was crossed we went in.
hmm ये Lakshman से। Hmm
Russia had a very clear line. वो 2014 से ही बोले जा रहे हैं कि अगर तुम नेटो ज्वाइन करोगे तो हम अंदर आने वाले हैं। प्रॉब्लम is उन्होंने उससे पहले ही क्राइमिया को इन्वेड करके एनेक्स कर दिया था।
हम्म
मेरे माइंड में वो गलत स्टेप था, होना नहीं चाहिए था। Look, there are lot of things to criticise about Russia, पर हम क्यों करें बॉस?
हम्म
देखो, अगर मुकेश भाई और आनंद भाई का जो चल रहा है, मेरे को ये समझ में आएगा? नहीं समझ में आएगा ना, इंटरनल कुछ डिटेल्स होंगे वो सब, तो मैं जाके जाके काय का कमेंट करूंगा?
हाँ।
मैं ना भिखारी की तरह लगूंगा जो अंतिला के बाहर फटा टी शर्ट फटा पैंट पहन के बैठता है, और फिर जब अंतिला के बाहर सिग्नल रेड होता है और मुकेश भाई का गाड़ी रुकता है, ठक ठक ठक, ए विंडो नीचे करो मुकेश भाई, ए मुकेश भाई ये क्या है, मुकेश भाई तेरे को फाइनेंस के बारे में कुछ नहीं पता, मैं तेरे को बताता रहे। ऐसे कोई यार, who will take me seriously?
Yeah.
So why should we get involved? And plus it is a principles thing. There's a lot of nuance in this, which because the West has such overwhelming media supremacy, they don't want you to see the shades of grey in all of this.
Hmm.
हर चीज में shades of grey होता है. There is nothing black and white ever.
Very interesting take and a very different take. I've never heard this before.
पर इसमें एक और भी एंगल है। दूसरा एंगल क्या है, देखिए आपने सब हमारे बुक्स किताब में हम पढ़ते हैं कि ये डिवाइड एंड रूल ब्रिटिश करते थे।
Hmm.
आपको क्यों लगता है कि हम हिंदुस्तान में ब्रिटिश के बाद भी डिवाइड एंड रूल नहीं करते हैं? You look at pre Hindutva politics, what was it about? वो सब हिंदुओं को कास्ट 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 में रख के वोट बैंक बनाना, डिवाइड एंड रूल ही था।
डिवाइड करते थे।
पर आपको क्यों लगता है वो हमारी फॉरेन पॉलिसी में नहीं था? क्योंकि फॉरेन पॉलिसी में हमारा पॉलिसी हमेशा डिवाइड एंड रूल ही रहा है, अभी भी है। हम कभी भी, हमारा सबसे बड़ा थ्रेट जो है और पिछले मैं बोलूंगा 100 साल से रहा है, चीन और रूस को कभी भी एक साथ एकजुट होने की हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। उसको किसी भी कारण से हम, हमें रोकना पड़ेगा, उसको ठोकना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। बट जैसे मैंने बोला, again let's take Mukesh Ambani, जिन्होंने आनंद महिंद्रा को थप्पड़ मारा। ओके, अब मैं उनसे जाके खट खट खट, ए खिड़की नीचे कर, ए मुकेश भाई फाइनेंस एडवाइस ले, ये मैं नहीं बोल सकता हूँ।
हम्म।
बट मैं अब मैं रियलिस्टिकली क्या कर सकता हूँ मुकेश भाई और आनंद भाई को झगड़ाने के लिए, जो मैं हूँ भिखारी रास्ते पे। मुकेश भाई, मैं ना वो आनंद भाई के दरवाजे के पीछे, आनंद भाई के घर के बाहर मैं भीख मांग रहा था और मैंने देखा उसने पूरा वो दाऊद इब्राहिम का गैंग हायर करके रखा है आपको मारने के लिए। Now Mukesh Ambani is worried. मैं कुछ नहीं कर सकता मुकेश अंबानी को, बट आनंद महिंद्रा कर सकता है। फिर मैं जाके आनंद महिंद्रा, आनंद महिंद्रा का बेंटली होगा, पता नहीं क्या है, वो महिंद्रा में चल रहे होंगे एक्स यू वी सेवन हंड्रेड में। ए आनंद भाई थोड़ा ये करो। आपको पता है आनंद भाई, वो आ, मैं ना मुकेश भाई के आ, घर पे था, वो ना वो सब बारूद ले आ रहे हैं, वो रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड ला रहे हैं आपके घर पे अटैक करने के लिए। Now he'll be worried. Nehru did the exact same thing slightly differently with China and Russia. ठीक है, रूस के साथ वो बोला, अरे क्रुश्चोव भाई मैं तो तुम्हारा इतना पुराना जिगरी दोस्त हूँ, इंडिया रूसी भाई भाई ये सब वो सब, और आप तो अमेरिका को छोड़ो, अमेरिका साले गोरे हैं, ये कुछ अंग्रेजी भी ठीक से बोल नहीं सकते हैं, वाह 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 करके बोलते हैं, गोली मारो उनको, आप वर्ल्ड दुनिया के असली लीडर हो। और अब क्रुश्चोव को, हाय ये मेरे बारे में कितना अच्छा अच्छा चीज़ें बोल रहा है। He would do the exact opposite to the Chinese. He would go to the Chinese and tell them, अरे जाओ एन लाई भाई, माओ से तुंग भाई, देखो यू नो आप तो आ, आ, रूस ग्लोबल लीडर है, छोड़ो, पर एशिया के असली राजा तो आप हो।
ठीक है ना? इसीलिए मैं आपके लिए ये 1955 बांदुंग कॉन्फ्रेंस करूंगा और उसमें मैं रूस को नहीं बुलाऊंगा। आप उसका एशिया का महाराजा, एशिया का सम्राट, चक्रवर्ती सम्राट आप होगे।
ये रश, ये china का बोलो,
ये china को,
नेहरू ने।
this is what was happening. I'm exaggerating, of course, but, but you, to make the point.
Yeah, yeah, I got it, got it, हाँ।
But that is why the Bandung Conference was set up. Indian foreign policy throughout was to see to it that Russia and China never come together. And this was our problem with America. This could have been explained very simply to the Americans saying, भाई, तेरा और मेरा intention एक ही है। Communist bloc, in this case it was the communist bloc, powerful नहीं होना चाहिए। आपके पॉलिसी के वजह से रूस और china एक हो रहे हैं, हमको प्लीज उन दोनों को, उन दोनों का के भाईचारे को, अ, सत्यानाश करने दो, तोड़ने दो।
तोड़ना होगा।
हम्म। But it was never explained to America that way.
तो india का you feel सबसे बड़ा जो थ्रेट है india के लिए, वो सबसे बड़ा थ्रेट है russia और china का एक होना।
Because China is the number one threat.
China सबसे बड़ा थ्रेट है।
Anything that makes China stronger, especially access to resources like Russia, unacceptable for us.
And क्यों china हमारे लिए थ्रेट है, हम उनसे दोस्ती क्यों नहीं कर सकते?
यार आपके नेबरहुड में अगर एक बड़ा गुंडा हो, देखो अगर, अगर हम दोनों नेबर हैं, it's perfectly fine, ठीक है, पर अगर आप एक्चुअली दाऊद इब्राहिम हो जो हर फ्लैट को कब्जा कर रहा है सोसाइटी में, तो मैं क्या चुप बैठूंगा?
क्योंकि आज नहीं तो कल आपसे कब्जा करूंगा मैं।
हाँ, so I have to do something to stop it now. The problem is China behaves like Dawood Ibrahim.
Hmm.
China is not a golden retriever, it's a Rottweiler.
Okay, let's, let's talk more about India and China.
Hmm.
Okay, and I wanna understand, uh, कि apart there are two three things that we keep hearing, right? And इतना ज़्यादा उसको शायद न्यूज़ सप्रेस हो जाती है, ज़्यादा आती नहीं है, पॉपुलर नहीं बन पाती, uh, पता नहीं क्या रीज़न है, right? One of them is, so there are two kinds of, actually three kinds of, if you look at power establishment जो बड़ी कंट्रीज करती है छोटी कंट्रीज पे, राइट? एक है जो आपका पावर बाय इंक्रोचमेंट, कि घुसते जा रहे हैं, ज़मीन खरीद, ज़मीन ले ली आपकी, ज़मीन, ज़मीन हड़प ली, लोगों को अटैक कर दिया, आर्मी से घुस गए, राइट? That's encroachment. तो पावर क्लियरली बता के कि भाई मैं बड़ा हूँ, तुमको क्रश कर दूंगा, that is one. Second is जो वो करना चाहते हैं, that is economic, economic power, कि आपको इतना लोन दे देंगे, आपको इतना पैसा दे देंगे कि आप कभी वापस नहीं कर पाओगे, तो फिर आप धीरे धीरे आपके एयरपोर्ट्स, लैंड, पोर्ट सब कब्जा करने लग जाएंगे, राइट?
जी बिल्कुल।
और थर्ड होता है कल्चर, कल्चर is कि वो आपके दिमाग में घुस जाएंगे इस तरीके से कि आप उनको निकाल नहीं पाओगे, जो वेस्टर्न करता है वर्ल्ड पे, राइट, कि अमेरिका के गाने, अमेरिका की मूवीज, अमेरिका के खाना, अमेरिका की हर चीज़, दैट बिकम्स राइट।
बिल्कुल।
तो दिस इज टेक्निकली बोटा बोटा तीन तरीके होते हैं जिससे लोग आप पे पावर स्टैब्लिश करते हैं।
जी।
And if you look at China, वो तीनों कोशिश कर रहा है धीरे धीरे india पे करने की कोशिश, राइट।
जी।
तो पहली, पहली पे बात आते हैं, फिर दूसरी, फिर तीसरी करेंगे। तो पहला है कि अभी रिसेंटली लद्दाख के उधर जो है कि इट्स इट अलेज्ड और सेड कि अराउंड चार हज़ार स्क्वायर मीटर का लैंड है जो china ले लिया है, china ने तीन हज़ार आठ सौ स्क्वायर मीटर का लैंड। तो why India is not talking about it कि india का लैंड china ने ले लिया है?
The problem started with the Chinese self-image. Uh, we won't talk about lost land because we end up looking like a very weak country, which is the truth. Compared to China, we are. The problem again goes back to, I won't say colonialism, but Chinese nationalism in a sense. तो इसमें क्या है कि चीन का जो खुद का सेल्फ इंप्रेशन है कि हम, हमारे पे बहुत जुल्म हुए थे, हमारा लैंड हमसे छीना गया था और हमारे बॉर्डर्स वहाँ हैं जहाँ हम बोल रहे हैं हमारे बॉर्डर्स हैं। हम कभी भी पूरी तरह से अधीन नहीं बने थे, हम एक किस्म से हमेशा स्वाधीन थे। आप ऑन the other hand हमारे पड़ोस के सब के सब देश किसी के, किसी ना किसी के नीचे अधीन रहे हो, आपके बाउंड्रीज उन्हीं कॉलोनियलिस्ट ने किया है जो हमारे पे कब्जा करना चाहते थे। और लोगों को याद नहीं है कि जो ब्रिटेन ने चीन पे ओपियम वॉर्स किया था उसको इंडियन बिजनेसमैन ने ही शुरू किया था। आपको पता है कौन सबसे ज़्यादा ओपियम बेचा? गांजा, गांजा ओपियम होता है ना, गांजा सबसे ज़्यादा चीन को किसने बेचा था? बॉम्बे के सैसून खानदान ने, टाटा खानदान ने, सब गांजेड़ी थे, पता है, गांजा व्यापारी थे।
Tatas.
All of them. That entire Jewish, Parsi, Hindu lobby that used to sit in Bombay, they petitioned Queen Victoria या uh, whoever it was at that time saying कि भाई देखो हम ब्रिटिश सिटीजन्स हैं, हमारा गांजा वो बेचने नहीं दे रहे हैं, गांजा, गांजा लाइव्स मैटर, गांजा के लिए मार्केट खोलो। और ब्रिटेन ने बोला हाँ तुम ब्रिटिश सिटीजन हो, तुम्हारा हक बनता है। नोबडी, आपने हिस्ट्री बुक में कभी नहीं पढ़ा होगा कि ब्रिटेन ने चीन पे इसीलिए हमला किया था ताकि हिंदुस्तानी लोग, हिंदुस्तानी बिजनेसमैन प्रॉफिट बना सके गांजा बेच के china में। आपने कभी सुना है? But this is what happened. It wasn't the British who were profiting from it. It was Parsis, Jews and Hindus who were profiting from it.
ठीक है, सो ये भी उनके माइंड में था।
So the whole Bombay West Valley.
जब आप रूस और चीन को लड़ाने की कोशिश कर रहे हो, पर आपका चीन के साथ एक कोई डिस्प्यूट है, आप what you, you will try to downplay your own differences और चीन से बोलो कि भाई हम, हम दोनों भाई भाई,
हम्म।
रूस देखो, फोकस फोकस, मेरे पास, मैं तो ना ही तो आनंद महिंद्रा हूँ ना ही तो मुकेश अंबानी हूँ। आजकल एक पिस्तौल खरीदना, like a proper foreign pistol, if you want to buy it in India, it's something like 24-30 lakhs. It's actually more expensive than an entry level Mercedes. तो उसमें क्या है कि मैं एक खंजर लेके इधर खड़ा हूँ आनंद महिंद्रा के, अ, थ्रोट पे, पर मैं बोल रहा हूँ उससे, भाई तू मुकेश, ये इस खंजर पे फोकस मत कर, वो मुकेश भाई है ना उस पे फोकस कर तू। आनंद पहले क्या करेगा, मेरे को थप्पड़ मारेगा या मुकेश अंबानी पे वो जो बॉम्ब अटैक करने वाला था करेगा?
अगर आप खंजर लेके खड़ा है तो ऑब्वियसली हाँ, पहले आपको लगा।
So he'll deal with me first. Obviously, China's strategy of dealing with enemies, they are like us, they don't believe in permanent allies.
हाँ। हम्म।
वो भी मानते हैं कि किसी के साथ अलायंस करना किसी और के सर पे पिस्तौल रखने के समान है।
हम्म।
बट वो क्या करते हैं कि वो अपने आप को हमेशा से सुपीरियर मानते हैं।
हम्म।
तो उनकी ये नहीं है। अब समझ लो कि आनंद महिंद्रा और मुकेश अंबानी को पता चल गया कि ये हरामी मोटा गंजा अभिजीत ने ही ये सब षड्यंत्र रचा था, वो जो भिखारी जो अंतिला के बाहर भीख मांगता है। ओके, आपको लगता है कि मुकेश अंबानी खुद आके मेरे को थप्पड़ मारेगा या आनंद महिंद्रा खुद आके थप्पड़ मारेगा? नहीं, वो किसी अपने चपरासी को भेजेगा मेरे को थप्पड़ मारने के लिए, या वो चपरासी ही, वो चपरासी नहीं, वो चपरासी जाके धारावी में जाके कोई, अ, उससे भी, अ, अ, मच लोअर इनकम टपोरियों को, अ, दस-दस रुपए देके बोलेगा आके वो मोटा गंजा है अंतिला के बाहर, उसको थप्पड़ मारो। उनका ये है, they destabilize neighbouring countries by finding, जो हम बेनितो हुआरेज के बारे में बात कर रहे थे ना, वो छोटा कंट्री जिसका माइंडसेट है अगेंस्ट द बिगर कंट्री, वो अगला छोटा कंट्री ढूंढते हैं जो उनके दुश्मन के खिलाफ है
हम्म।
और उसको मदद देते हैं।
जो चाइना पाकिस्तान के साथ कर रहा है।
Exactly.
So okay, let me let me break it down.
So see, Mukesh Ambani and Anand Mahindra, this is a metaphor.
Hmm.
This is why Mukesh Ambani represents India in many ways.
<laughs> Let me let me break this down now, okay? तो india china की ये जो छोटी चीज़ें हैं वो धीरे धीरे जो हमारा लैंड लेते जाता है, हज़ार स्क्वायर मीटर, तीन हज़ार स्क्वायर मीटर, चार हज़ार स्क्वायर मीटर, इस पर ज़्यादा बड़ा ज़्यादा बड़ा बैटल नहीं करता, स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लेता, ज़्यादा बात नहीं करता मीडिया में, क्योंकि अगर वो मीडिया में बात करेगा तो ए हम लोग वीकर दिखाए जाएंगे कि भाई हम पे कोई भी अटैक कर देता है, और अगर हम उनको वापस अटैक करते हैं तो हमारा जो मेन फोकस है कि जो china और russia मिले नहीं, वो डाइवर्ट हो जाएगा।
जी। एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
इसकी वजह से india थोड़ा सा दूर रहता है। ओके, अब इसकी वजह से ये सब जब चल रहा है, ये हमारा india का गेम है, इसकी वजह से हम china को मेजर चीज़ नहीं करने देते, माइनर माइनर चीज़ों पे हम ज़्यादा नहीं बोलते।
और अब आजकल तो माइनर गलवान क्यों हुआ था? क्योंकि आजकल हम उनको माइनर चीज भी नहीं करने देते। पूर, पूरा हाँ हाँ जो पूरा जंग है वो नहीं छेड़ेंगे, पर ये जो आप आ, आ, जैसे आपने देखा होगा ना, मुंबई में भी ऐसे ही होता होगा, अगर आपको थोड़ा आपका नेबर का लैंड थोड़ा छीनना हो, आप क्या कर दो कि वो जो फेंस है ना, उसमें जो लकड़ी है वो हर रोज़ दस इंच दस इंच दस इंच करके करते रहो, और एक साल में वो दस इंच पूरा एक किलोमीटर बन जाता है।
अच्छा, जो पहले कर लिया कर लिया, बढ़ाते जाओ। हम्म
I don't know that <laughs> mathematics.
या just got हाँ हाँ no but I got it, I got the gist.
I mean, uh, screw mathematics, but that's yeah, you got the you got the gist.
हाँ
That is what we've stopped. और china को उस पर गुस्सा है क्योंकि उनका मानना था कि हम आस्ते आस्ते ये दस इंच दस इंच दस इंच करके हम फाइनली पहुंच जाएंगे उस स्टेट पे जहां बॉर्डर वहीं पे है जहां हम मानते हैं बॉर्डर है, और फिर जब status negotiations, formal status negotiations होगा, we'll say de facto border, de facto border तब तक हमने मार्क कर लिया होगा।
अच्छा, अब हम्म हम्म
That game is now no longer on. ठीक है, रोक दिया है।
अब india ने रोक दिया
आ, तो इसीलिए गलवान इन अ सेंस हुआ था। आई मीन गलवान का स्पेसिफिक्स बहुत स्पेसिफिक है, बट जनरली जिस स्थिति के कारण गलवान पैदा हुआ था वो इसी के कारण था।
इसकी वजह
So you know it's it's because I'm an Indian, obviously I'll only see the worst in the Chinese. I will not see any fault with us. Um, but it's very tough to see a fault with India because चीन और भारत के बीच में इतना तनाव नहीं होना चाहिए। तो एक किस्म से मैं नेहरू को भी मानता हूं कि आप कैसे लैंड के ऊपर, आप इतने शक्तिशाली देश हो, पर आपके पांच इंच जमीन से आपको इतना आ, आपका नेशनल प्राइड हर्ट होता है। But then turn that question inwards to yourself. Pakistan occupied Kashmir पे हर मंत्री हर तीन चार महीने कोई ना कोई टिप्पणी करता है। राजनाथ सिंह ने अभी परसों टिप्पणी की थी ना उस पे संसद में या कहीं।
पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर आपको इतना दर्द करता है, हम्म, अक्साई चिन आपको इतना दर्द करता है, आप आप बड़े देश हो, आप क्यों नहीं, आप तो विश्वगुरु हो ना, आत्मनिर्भर भारत विश्वगुरु हो, आप एडजस्ट कर लो। नहीं करेंगे ना, ठीक है। China is big, Pakistan is one third our size, so the big big brother should adjust.
Hmm.
You don't. So why should China adjust? So you know it's it's very, जब हम नेशनलिस्ट होते हैं हमको खुद अपने national importance, sometimes we are also possibly not rational about it, because if you ask me as a defense analyst, अगर आप बोलोगे कि uh, I think in in the interest of peace uh, we should just accept POK as part of Pakistan, मैं आपको चांटा मारूंगा। Okay, I will find one or another reason. Some of it, 50% will be accurate, but 50% would be emotional nationalistic argument.
Yeah.
In China also, I mean, this is, see, people don't realize that everything isn't on the basis of logic. H- human beings didn't get from, you know, being monkeys on trees to sitting in an air-conditioned room with TV. I mean, can you imagine our monkey forefathers? Would they ever thought of things like air conditioning or running water or uh, TV or anything like that? No. We've gotten here being the kind of nasty, violent brutes that we are. So, you know, it's it's not that bad.
I'm making, I'll, I'll conclude this point by saying this, that, okay, again, making it very easy, कि now China ऐसा गेम खेलता है और जो हर बड़ी कंट्री खेलती है कि चाइना डायरेक्ट इंडिया से एग्जैक्ट हर चीज़ में रिलेशन नहीं बिगाड़ सकता। तो इसकी वजह से ही वो इंडिया के जो पास में छोटी कंट्रीज़ हैं जैसे पाकिस्तान हो गई, उनको सपोर्ट करता है, उनको भड़काता है ताकि पाकिस्तान इंडिया से लड़ता रहे।
जी
तो इसकी वजह से चाइना क्या हमेशा चाइना को एक कंट्रोल बना रहा है कि यार ठीक है पाकिस्तान और इंडिया बिजी रहेंगे, एंगेज रहेंगे, ताकि मेरा लार्जर एजेंडा जो है कभी भी इंडिया मुझ पर अटैक नहीं कर पाए, क्योंकि मैं दो तीन जगह से अटैक कर दूंगा, right?
बिल्कुल, बिल्कुल,
That is one. Second is कि जिस तरीके से हमारे लिए एक नेशनल प्राइड है कि जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, हम बात करते हैं उसके ऊपर कि ये हमारा लैंड है, हमें वापस मिलना चाहिए और हम एक इंच ज़मीन भी दूसरों को नहीं देंगे। उसी तरह से चाइना का from that country point, China के अंडर में उनको ऐसा है कि यार हम हमेशा से इंडिपेंडेंट कंट्री थे, हमारे पास कभी भी किसी ने हम पे कब्जा नहीं किया था, किसी ने हमें गुलाम नहीं बनाया था। तो जो हमारे इतिहास में या पुराने टाइम से जो हमारी बॉर्डर है, जो हमारा देश है, हम उसी को देश मानते हैं। तुम लोगों का देश कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था तो तुम्हारे इसमें जिस लोगों ने गुलाम बनाया था तुम्हें, उन लोगों ने बॉर्डर बढ़ा दी थी, वो हम एक्सेप्ट नहीं करते।
एग्जैक्टली,
इसकी वजह से उनका लॉजिक वो है और वो एक इंच भी बोल रहे हैं कि हम इंडिया को नहीं देंगे।
एग्जैक्टली,
और ये इसके बाद पे लड़ाई चलती रहती है। और इंडिया का इन सब में से है कि ठीक है मैं धीरे धीरे कुछ कुछ चीज़ें एक्सेप्ट करूंगा, कहीं पे मैं बहुत स्ट्रांग कर दूंगा, कहीं पे मैं कम रहूंगा, बट मैं मेंटेन करके रहूंगा थोड़ा डिप्लोमेटिक, क्योंकि मेरा लार्जर विजन है कि china और ये russia तुम दोनों मत मिलना।
जी,
Right, this is the gist of the conversation.
Basically.
Okay, now let's move to the second part. Okay, uh, it's a because I'm very startup business world person, so I love this economics का, ठीक है।
hmm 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 hmm
So if you look at China, बहुत ज़्यादा india में इन्वेस्ट करने लगा है, ठीक है।
हम्म
जापान india में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने लगा है, राइट।
जी।
तो जापान india में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करता है, बहुत पैसे लगाता है, बुलेट ट्रेन्स में लगाता है, india के स्टार्टअप्स में लगाता है, क्योंकि जापान को ये पता है कि जापान की कंट्री ओल्ड है और इसलिए उनका इकोनॉमिक आउटपुट ज़्यादा नहीं बनने वाला और फ्यूचर में वो खुद की कंट्री बेट करके ज़्यादा नहीं कमा सकता जितना वो india पे कमा सकता है। सो दे आर लाइक कि मुझे अगर अपना देश चलाना है और अपने देश में आगे करना है और पैसे बहुत ज़्यादा लेके आने देश में, तो मुझे इमर्जिंग इकोनॉमीज़ में लगाना पड़ेगा। इसकी वजह से वो india में बहुत पैसे लगाते हैं क्योंकि india की पॉपुलेशन यंग है, india ग्रोइंग है, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, तो पैसे लगाते हैं। China on the other hand अभी भी खुद की फिलॉसफी में ये मानता है कि china बहुत इमर्जिंग है और china अभी भी सुपर पावर बन सकता है और, और बड़ी इकोनॉमी बनेगी, वो यूएस को ओवरटेक कर देगा in terms of economy, in terms of brilliant power, right.
हम्म हम्म hmm
But still China का एक लार्जर एजेंडा ये भी है कि वो indian startups में बहुत पैसे लगाता है और india के मार्केट में बहुत पैसे लगाता है।
हम्म हम्म
Do you think that India economy में फ़र्क पड़ेगा इससे कि china का पैसा india में रोटेट हो रहा है और पूरी india की इकोनॉमी china के पैसे से बन रही है?
हम्म Yes and no, and I tell you why. China को, आज का china को, मैं भुखमरी का 1970s china की बात नहीं कर रहा हूँ, वो भुखमरी से आज का इकोनॉमिक सुपर पावर china को किसने बनाया?
हम्म
अमेरिका ने बनाया ना, मार्केट एक्सेस देके, और ईयू ने बनाया also giving market access to China after America did.
हम्म हाँ।
It is always your biggest enemy who makes you your biggest enemy. वो हैरी पॉटर में ये वो लाइन है ना वोल्डेमॉर्ट के बारे में कि Voldemort will choose the person, Voldemort chose Harry as the man who would kill him.
Hmm
Your enemy always chooses the person who's going to kill them. America made China. China will make India if we have the opportunity, if we get our act together. अभी आप ट्रेड का नेचर देखोगे, it is still a very colonial trade. हम उनको मोस्टली अनप्रोसेस्ड चीज़ें बेचते हैं, वो हमारे को सबसे ज़्यादा प्रोसेस्ड चीज़ें बेचते हैं।
हाँ।
आप हमारी IT revolution देख लीजिए इधर, जो डिजिटल पेमेंट सब कुछ है। Very few people have quality phones like say Apple और the top end Samsungs.
Hmm
Most of them are cheap Chinese made entry level phones. वो बस ये देखते हैं कि भाई कैमरा कितना मेगापिक्सल है और स्क्रीन साइज कितना है,
हाँ, तो china दबा के बना रहा है।
जो दबा, china दबा के बनाता है, ठीक है।
और जब पंद्रह हज़ार का होता है, आजकल कोई भी पंद्रह हज़ार का फ़ोन खरीद सकता है, ठीक है।
हम्म।
और अगर ठीक है चाइनीज़ प्रोडक्ट एक साल में ख़राब हो जाएगा, पंद्रह हज़ार you can do every year, you can set aside, क्योंकि उसमें आपका सब कुछ चल रहा है, आपका टीवी चल रहा है, आपका बीबी के साथ लव मैसेज चल रहा है, पड़ोसी पड़ोसन के साथ आपका चक्कर चल रहा है, आ, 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 आपके सब कुछ उस पर चल रहा है, ठीक है,
काम पूरा उस पर चल रहा है, सब चल रहा है, एंटरटेनमेंट, काम, लाइफ, लव, सब उस पर।
पेमेंट सब कुछ, ऑर्डरिंग, डंजो, बिग बास्केट जो भी है, सब कुछ उस पर चल रहा है, ठीक है। So it is super important for you and it is willing, you are willing to pay that fifteen thousand rupees. Now the problem there is we are also heavily dependent on them. So you, if they are your biggest enemy, why are you so dependent on them? India has massive solar power installation, ठीक है।
Hmm.
आपके सब के सब सोलार पैनल्स आप क्यों china से ले रहे हो? आपने अभी तक you have the second और third most installed solar after China, no? Why is all of it manufactured in China? आपने अभी तक क्यों इंसेंटिव नहीं दिया है उसको बनाने के लिए? आपके सब ईवी के बैटरी china से आ रहे हैं, क्यों? आपने क्यों नहीं इन्वेस्ट किया खुद उसको इधर बनाने के लिए? तो इस देश में स्ट्रेटेजिक विजन की बहुत कमजोरी है। आ, china में वो थोड़े दिनों के लिए कमजोरी चली गई थी, अब फिर से मैं मानता हूँ शी जिनपिंग में काफ़ी, India's greatest asset is that Xi Jinping is a, sorry to use this word, but a bloody fool. वो हमारे खुदा के देन हैं कि शी जिनपिंग जैसे एक महामूर्ख आके चीन के आ, आ, राष्ट्रपति बने हैं।
Making a very loose interpretation out of it, okay, that कि ये india के लिए अपॉर्चुनिटी है, राइट hmm. बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि पास वाली कंट्री में जो इकोनॉमिक वर्ल्ड पावर जैसे देखा जाता है और रेस में भी सबसे आगे देखा जाता है कि अमेरिका है, china है, and then I can consider कि अभी india है। इन टर्म्स ऑफ मतलब हम हम जर्मनी, जापान को तो बहुत ही आराम से ओवरटेक कर जाएंगे, it's it's not even a question any more, बहुत स्ट्रॉन्ग साइंस है।
Overall GDP, not per capita.
हाँ हाँ, ओवरऑल जीडीपी में that's how we like it starts from there and then overall धीरे धीरे चीज़ें और बढ़ाते जाएंगे।
या एब्सोल्युटली, बिल्कुल, हाँ,
और india की पॉपुलेशन इतनी बड़ी है कि पर कैपिटा इनकम में बहुत बहुत टाइम लगेगा हमें बढ़ाने, राइट।
बिल्कुल, हाँ।
तो क्वेश्चन है कि अमेरिका और china, ठीक, तो अब अमेरिका को india का सपोर्ट चाहिए क्योंकि china बहुत बड़ा बन गया तो अमेरिका को डर लगता है कि भाई china हमसे जीत ना जाए, और china को भी india का सपोर्ट चाहिए कि अगर अमेरिका से जीतना है और बड़ा बनना है तो जिस तरीके से अमेरिका ने china को बनाया, china चाहता है india बन जाए ताकि वो india को यूज़ करके वर्ल्ड पावर में अपना डोमिनेंस स्टैब्लिश करे, राइट।
Correct.
तो ये india के लिए अपॉर्चुनिटी है कि इस टाइम पे india अपना गेम सही खेले एंड हम लोग मे बी हमारा एक बहुत स्ट्रॉन्ग चांस है कि जहाँ पे हम लोग एक वर्ल्ड इकोनॉमिक पावर बनने की तरफ जा सकते हैं, राइट। क्योंकि सामने वाली कंट्री में इकोनॉमिक सेंस थोड़ा सा कम है, उनका जो प्राइम लीडर है उसमें थोड़े से फ्लॉज हैं in terms of dealing with problems, and India is very well positioned.
Exactly. But are we making the best use of that opportunity?
That's what gonna be my question next.
Okay. Okay.
<laughs> तो मेरा क्वेश्चन था कि अब india वेल प्लेस्ड है, राइट? तो from, and I'll tell you from three points. Again, I love three points. That's on okay, rule of three.
Okay. Huh.
So from, yeah.
Triangulation, huh? Always, huh?
So three points. One is from जो आपने फर्स्ट हमने बात करी कि india का जो मिडिल क्लास है, भले कुछ भी एक्स वाई जी उसमें प्रॉब्लम्स हैं, पर india का मिडिल क्लास बढ़ रहा है, राइट?
Hmm. Hmm.
और वो बढ़ते ही जा रहा है और in next seven years by twenty thirty it's gonna be five times what we are today.
Right.
Double triple नहीं हो रहा, पांच गुना बढ़ने वाला है, राइट?
Ji.
हमारी पर पर्सन की अगर आज हमारे पास india में 2021 का डेटा ये कि thirty five thousand U S dollar से ज़्यादा जो इनकम थी वो सिर्फ कुछ पाँच मिलियन फैमिलीज़ की थी। ट्वेंटी थर्टी में ये पच्चीस मिलियन से ज़्यादा की होने वाली है। तो India overall middle class India का बढ़ रहा है, मतलब india कंजम्पशन पावर बढ़ रहा है, पैसे बढ़ रहे हैं।
Ji.
एफ डी आई पूर फॉरेन से जो पैसा आता है, जो हर किसी भी देश को बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि बाहर के दूसरे देश तुम पे भरोसा करें और पैसा लगाएं, वो india में बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है क्योंकि पूरे वर्ल्ड में इमर्जिंग इकोनॉमी के ऑप्शन ही हमें, राइट?
Hmm. Correct.
क्योंकि दो तीन रीज़न है कि America always find someone else कि जिन जिन पे वो पैसा लगा के पैसा कमा सकते हैं। Large second country was China, China का पूरे वर्ल्ड से एंटी नेशन हो गया है कि पोस्ट कोविड ज़्यादा भरोसा नहीं करते हैं, और यूरोप एक एजिंग पूरा सारी कंट्रीज एजिंग है तो ज़्यादा उन पर भरोसा नहीं बचा है कि यार कुछ कर पाएंगे।
Hmm. Absolutely. बिल्कुल.
जापान अगेन एजिंग है तो इसलिए कोई प्रॉब्लम, तो टेक्निकली हम लोग बहुत सॉर्टेड हैं, इसमें पूरी दुनिया का पैसा हम पे लग रहा है।
Hmm.
That is a second good advantage for us. And the third and the most important advantage for us was कि हम जियोपॉलिटिकली भी काफ़ी अच्छी पोजीशन पे, जो हमने अभी बात करी from China, America, Russia point of view, तो हम तीनों जगह से अच्छी एक पोजीशन में, ये हमारे लिए बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जिसको देख के सब लोग बोल रहे हैं कि india का टाइम आ गया है, right? Now I want to ask you from somebody who reads and understands geopolitics, history, economics very well, क्या india इस अपॉर्चुनिटी का सही यूज़ कर रहा है? क्या हम लोग वेल, हम वेल प्लेस्ड तो हैं, लेकिन क्या हम इसको बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर रहे हैं कि हम एक बहुत सही पोजीशन में दौड़ रहे हैं जिस वे में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, या पूरे india में जो सेंटिमेंट बन चुका है कि हम तो दौड़ रहे हैं, हम उड़ने वाले हैं, तो क्या हम प्लेस दें well?
हम्म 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 हम्म। So again let me go back to Anand Mahindra and Mukesh Ambani.
ठीक है।
अब जो भिखारी था उनके घर के बाहर, वो उसको आनंद महिंद्रा ने भी थप्पड़ मार दिया, मुकेश अंबानी भी थप्पड़ मार दिया। अब वो जाके सिद्धि विनायक मंदिर जाता है और वो बोलता है, सिद्धि विनायक बाबा मैं अब भिखारी हूँ, प्लीज़ मेरा लॉटरी लगा दो। सौ दिन तक वो रोज़ वो सिद्धि विनायक मंदिर में जाके प्रे करता है कि उसका लॉटरी लग जाए। सौ दिन के बाद क्या होता है, उसका जो पड़ोसी जो भिखारी है उसका लॉटरी लगता है सडनली दो करोड़ का। Okay, Lakshmi Vilas bank lottery, okay लग जाता है। फिर बोला सिद्धि विनायक बाबा वो तो कभी नहीं आया था इधर, मैं आपको कितना ये किया, अब जाके ठीक है मैं दो बार करूँगा, ठीक है। दस दिन के बाद क्या होता है कि उसका जो पांचवा भिखारी है उसका तीन करोड़ का लॉटरी लग जाता है। और वो बहुत गुस्से में है, वो जाके सिद्धि विनायक मंदिर में जाके कांच पूंछ करके चिल्लाना शुरू कर देता है, सिद्धि विनायक बाबा आप कैसे आप अपने भक्तों को कुछ नहीं करते हो, ये हो रहा है वो हो रहा है करके।
हम्म।
तो सिद्धि विनायक प्रकट होते हैं, जोर से इसको एक थप्पड़ मारते हैं और बोलते हैं, भाई तू जाके पहले लॉटरी टिकट तो खरीद ले। ठीक है, india का प्रॉब्लम ये है, ठीक है, you have so many problems in the system. Your regulatory framework is shambles. Your tax mechanisms are in shambles. The most productive part of your population is the most heavily taxed part of your population. You're not even allowing them the social aspiration of going up the ladder because you burden them with so much tax. आपकी जो most unproductive part of the population है, उस पे सबसे ज़्यादा आप सब्सिडी उसी पे ठोके जा रहे हो, ठीक है। और वो भी जैसे हमने बात किया था ना, वो give a fish and teach a man how to fish, वही प्रॉब्लम है।
हम्म।
ये सब प्रॉब्लम्स जब हैं, कैसे बढ़ोतरी होगी? See, there is America and Europe might be willing to give you technology, but are you in a position to absorb that technology? अगर देखिए, अगर अगला से अज्यूम मुकेश भाई हैज now decided, उस पर तरस आ गया भिखारी अभिजीत, मोटे गंजे भिखारी अभिजीत पे, और उसने आके बोला देख मैं ना तेरे को पैसा नहीं दूंगा, मैं क्या करूंगा, मैं अभी रिलायंस फार्मास्यूटिकल शुरू करने वाला था, उसमें ये रेवोल्यूशनरी डीएनए टेक्नोलॉजी आ गया है, ठीक है, मैं तेरे को ये वायल देता हूँ, इसका तू अगर सिंथेटिक प्रोसेसिंग करेगा तू मेरे से भी बड़ा एक अंतिला तो क्या तू अंतिला का सौ साइज ये बना पाएगा। उसने मेरे को दिया। ये क्या है ही मेरे को पता नहीं है, इसका क्या हो सकता है मेरे को पता नहीं है। He is genuinely given me something that could change my life, but I don't know what to do with it. This is what happened with all your transfer of technology. वो फॉलैंड नैट जो दिया था हमको ब्रिटेन ने नाइनटीन फिफ्टीज़ या सिक्सटीज़ में, did we make a competent plane out of it ultimately, which then produced other planes? No. Uh, uh, Sukhoi technology, ultimately we bought 290, 270 or 290 Sukhois. उसका कोई टेक्नोलॉजी बना? नो. मिग 21 हमने खरीदा, उसका कोई टेक्नोलॉजी बना? नो. अभी राफाल आपने खरीदा है, उसका कोई टेक्नोलॉजी बना? नो. लोग आपको दिए जाते हैं, पर अगर आप में क्षमता नहीं है उसको कुछ बनाने के लिए तो क्या करोगे? इसमें बहुत सारे डीप रूटेड प्रॉब्लम्स हैं। देखिए, हम समझते हैं कि हिंदुस्तान एक मार्केट है, but it is not technically one market. You know, we have more internal fiscal indiscipline at the state level than even European countries are allowed vis-a-vis the European Central Bank. Here, state governments can run up budget deficits. There, there are strict limits on budget deficits. There are strict limits on what you can spend on, what you cannot spend on. Cultural spending has a strict limit. Subsidies, strict limit. Yep, nothing. Free electricity दूंगा, फ्री टिकट्स दूंगा लेडीज को, कुछ भी, कुछ भी कर लो। You can't do it with this kind of fiscal indiscipline. आपका the primary principle, everything starts from security. अगर आप देखोगे, अगर आप एक पेंट ब्रश लो और उसको एक आ, लाल कलर में डुबाओ और उसका एक सर्कल बनाओ, लाल से वो पहले पिंक बनेगा और फिर सफेद बनेगा, ठीक है।
हम्म।
Durga, Lakshmi, Saraswati. Durga wears red, Lakshmi wears pink, Saraswati wears white. Why? Because you don't know where the starting is and where the end is. You need education and wealth. Does education produce wealth, which then becomes power? Or does power produce wealth, which then becomes education? You don't know. You don't know if it's a clockwise circle or a counterclockwise circle. है ना?
ट्रू.
तो इसमें क्या है कि आपको सब कुछ दिया गया है, पर आप जानते नहीं हो इसको इस्तेमाल कैसे करना है। इसमें आप लॉ एंड ऑर्डर का देख लीजिए। This is again this circle, कहाँ शुरू होता है कहाँ एंड होता है हमको पता नहीं है। स्टेट मोनोपोली ऑन वायलेंस कहाँ है बॉस? हर दिन कोई ना कोई आके दिल्ली के बीच में पार्लियामेंट के दो किलोमीटर बाहर आके बैठता है, ट्रैक्टर आता है, पुलिस को मारता है पार्लियामेंट के बाहर, आप कुछ नहीं कर पा रहे हो।
कोई भी जुलूस में निकल के ये जलाते हैं, वो जलाते हैं, दिल्ली में जलाते हैं, बस बम्बई मणिपुर की तो छोड़ ही दो, दिल्ली में जला रहे हैं, आप कुछ कर पा रहे हो? कुछ नहीं कर पा रहे हो। एवरेज सिटीजन का सिक्योरिटी कहाँ पे है? आपका पुलिस टू सिटीजन रेशियो दुनिया में सबसे कम है। आप कहाँ सिक्योरिटी प्रोवाइड कर पा रहे हो किसी को? रेगुलेटरी तो दूर की बात है, खुद को अपने घर में कुछ चोरी होगा। Have you ever heard of चोरी का सामान being recovered in India? No ना, इतनी घटिया आपकी पुलिस है। पहले तो पुलिस बहुत कम है, उसके ऊपर घटिया भी है, आपको क्या सिक्योरिटी मिलेगा? सो सिक्योरिटी गया भाड़ में। दूसरा है market. You think we are a single market, we are not a single market. You have, uh, if you want to, if Airtel wants to operate in Tamil Nadu, if Airtel wants to operate in Karnataka, it has to train people up in the Kannada language. The uh, uh, app and everything has to be in Kannada uh, or in Tamil or in Telugu or in Gujarati or in Marathi. ठीक है, at least in the north you can say कि हिंदी में सबका kind of चल जाएगा. In the south, boss, they are mutually unintelligible languages.
Even East is like very far.
<coughs> East is also completely this thing.
No.
So you have a deeply fragmented market. The cost of setting up, you have to set up completely new infrastructure. Setting up in a new state in India is like setting up in a new country. Nobody wants to talk about malnourishment in this country. 45% of India is malnourished.
45.
45.
Almost one out of every second person.
Yeah. And you don't realize it till you see your average uh, construction site worker. A construction site worker will on average be at least one, one and a half foot shorter than you. कभी आप कंस्ट्रक्शन साइट पे जाके वर्कर को देखा है?
Uh-huh. And I, I yeah, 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 yeah.
झारखंड, बिहार से, yeah, you've seen that. Now that I've told you, you realize this.
I could see that. Yeah, now that you see it.
But we don't process these things. Why? Because out of that 45%, there's another 33% who are stunted. Actual stunting in the population because of malnourishment. And you know, stunting is not just physical stunting. It reduces your cognitive ability. जो सिंपल सा बताया गया है आपको, आप वो भी समझ नहीं पा रहे हो। उससे वायलेंस बढ़ता है। Cognitively stunted people tend to be much more violent. And cognitive stunting lasts for three generations. The child will also be born cognitively stunted. Its child will also be born cognitively stunted. Assuming you put in a protein enrichment program to reverse the stunting.
और फिर क्या होता है उसमें कि हिंदुस्तान में हम, हमारा डिबेट क्या है, अक्षय पात्र ने अंडा नहीं दिया। आपको अंडे से क्या मतलब है? आप प्रोटीन देखो ना, अगर एक प्रोटीन टैबलेट दे सकते हो तो टैबलेट दे के खत्म करो, अंडा नहीं दे रहे। If you consciously go outside your city, the more rural you get, the greater the height difference you'll see.
hmm.
मैं सब व्यूअर्स से बस यही बोलूँगा, आप कॉन्शियसली देखो, आप जितना ज़्यादा रूरल एरिया गांव में जाते हो, और मैं अर्बन गांव की नहीं बात कर रहा हूँ जो स्लम्स बेसिकली होते हैं जिसे गांव कहते हैं, आप रूरल एरिया में जाओ गांव के अंदर, आप देखोगे जितना ज़्यादा रूरल है उतना हाइट कम होते जाता है। और लोग सोचते नहीं है, वो समझते हैं कि मुंबई ही हिंदुस्तान है या दिल्ली ही हिंदुस्तान है। ठीक है, अब आप समझो, आप एक गांव में पैदा हुए हो, ऐसे वाले गांव में जहां स्टंटिंग है, आपको तो बेसिक्स, बेसिक कॉग्निशन ही नहीं है आपको। फिर आपको कोई आपके लोकल स्कूल में कोई इन्वेस्टमेंट ही नहीं है, उधर भी जो पढ़ा रहे हैं वो शुद्ध हिंदी में पढ़ा रहे हैं आपको। आपका फ्यूचर क्या है आपको समझ में नहीं आ रहा है वो क्या पढ़ा रहे हैं। ठीक है, फिर तो बिजनेस की तो बात ही छोड़ो कि इतने सारे रेगुलेशन हैं, ये हैं वो हैं करके। सो व्हेन यू से कि हम चीन की तरह बनने वाले हैं, जब लोग बोलते हैं, इट इज़ लाइक भिखारी गंजू मोटा अभिजीत गोइंग एंड ए मुकेश भाई थोड़ा विंडो नीचे कर, ए तो क्या ये करता है, फाइनेंस एडवाइस मेरे से ले ले, विश्वगुरु हूँ मैं। थैंक यू बॉस, ये ऐसे विश्वगुरु मेरे को नहीं चाहिए। See, when, when you have an output, you have to have input. You can't make things out of thin air. हवा से कोई सोना नहीं बनता है ना।
हम्म।
सोना बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ें, माइनिंग इक्विपमेंट होना चाहिए, कम से कम एक हथौड़ी तो होना चाहिए वो पत्थर को तोड़ के कुछ निकालने के लिए, और फिर थोड़ा लकड़ी होना चाहिए जलाने के लिए, कोई मड का पॉट होना चाहिए, पत्थर का पॉट होना चाहिए जिसमें आप उसको गर्म करो और वो मेल्ट हो।
हम्म।
वो भी नहीं है बॉस आपके पास, कहाँ से सोना बनाओगे? ठीक है, so there are lots of problems. I am not that optimistic about India's future because लोग बहुत सारे स्लोगन्स पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं, कोई भी हिंदुस्तान में प्रॉब्लम्स नहीं देखना चाहता है। पता है क्यों? क्योंकि हमारा जिंदगी ही इतना प्रॉब्लम भरा है। कहीं भी देख लो, ऐसा कोई भी हिंदुस्तानी नहीं है, not even Mukesh Ambani I bet, जिसके जिंदगी में कोई ना कोई आ, आ, ये इलेक्ट्रिसिटी फेल हो गया, ये टैक्स का प्रॉब्लम है, ये पड़ोसी के साथ प्रॉब्लम है, ये पार्किंग के साथ प्रॉब्लम है, रोड में ट्रैफिक का प्रॉब्लम है, इतने सारे छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स कंपाउंड होते हैं। Nobody has the time to look at big picture.
And so India has become a good news society. आपको जब इंफॉर्मेशन चाहिए होता है वो आपकी रियलिटी से एस्केप करने के लिए होता है। Societally, psychologically, I don't think हमारे बहुत यर्निंग पावर है, पर हमारा अर्निंग पावर नहीं है उतना। हमारे जो ड्रीम्स हैं, हमारे जो सपने हैं और जो हमारी सच्चाई है, उसमें बहुत अंतर है। और हम उस अंतर को कैसे एक रियलिटी में बदल सकते हैं, उसमें हमारा जीरो इंटरेस्ट है।
You know, I hear you and I I see what you're saying. It make a larger sense, but the optimist in me want to disagree.
Okay. Okay. But that's why you got me to get the negative pessimist point of view, no?
<laughs> Yeah.
Ultra optimist meets ultra pessimist.
Yes, like that's क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है पर्सनली, एंड मैं मेरे बहुत पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ।
Yes.
ऑब्वियसली मैं लार्जर india में घुस के एकदम अंदर तक नहीं काम किया, बट जितना मैं, मैंने india देखा है, एंड मैं पिछले ग्यारह साल से काम कर रहा हूँ, this my eleventh year, and मैंने पूरे india का एक नैरेटिव चेंज होते हुए देखा है जितने लोगों से मैं मिल रहा हूँ, एंड I am saying चार सौ पाँच सौ हज़ार लोगों के बेसिस पे, ठीक है, not one point four billion, but मुझे ऐसा लगता है कि हर इंसान के आसपास वही दो सौ लोग हैं जिसके बेसिस पे दो सौ दो सौ के ऊपर एक लार्जर रियलिटी बनाते हो, राइट।
Yeah. Yeah.
तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ओवरऑल सेंटिमेंट चेंज हो रहा है, एंड I don't think कि हम अगर गुड न्यूज़ सोसाइटी है तो उसमें कुछ ख़राब है। And I tell you why, क्योंकि ना मुझे ऐसा लगता है जो यंग लोग हैं india के, अभी उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ हमारी ये प्रॉब्लम्स हैं। मान लो कि रोड्स इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा ख़राब है, हमें पता है कि ये सब्सिडीज़ वाला सिस्टम ऐसा है, हमें पता है कि ये हमारे में हम लोग के पास अपॉर्चुनिटी तो है, लेकिन हम लोग इतने अभी इक्विप्ड नहीं, इतने स्किल्ड नहीं, इतने अपग्रेडेड नहीं है कि हम वो अपॉर्चुनिटी को लेके कुछ बड़ा बना पाएँ। हमें पता है कि हमें एक्सेस टू कैपिटल नहीं है इतनी तेज़ी से, जैसा अमेरिका में है कि भाई ऑलमोस्ट नो इंटरेस्ट रेट पे तुम्हें पैसा मिल जाता है, जाओ धंधा बनाओ, india में नहीं मिलता। ये रियलिटी ना सबको पता चलते जा रही है। एटलीस्ट पोस्ट पैंडेमिक जब से ये पेनिट्रेशन इंटरनेट और कंटेंट का बहुत ज़्यादा हुआ तो बहुत लोगों को पता चलते जा रहा है एंड रियलिटी ये पता चल रही है और लोगों को ये पता है। उसके बाद भी लोग बोल रहे हैं कि ओके ये दस प्रॉब्लम्स मेरी है, इनमें से मैं क्या दो सॉल्व कर सकता हूँ जिससे मैं एक लेवल आगे बढ़ जाऊँगा, क्योंकि मुझे ऐसा दिख रहा है कि ये दस प्रॉब्लम्स के अलावा दस हज़ार अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं।
Hmm. Hmm.
तो अगर मैं दस सॉल्व कर दूंगा तो दस हज़ार अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी। मेरे बस की नहीं है दस सॉल्व करना, क्योंकि कुछ गवर्नमेंट सॉल्व करेगी, कुछ दूसरे बिजनेस सॉल्व करेंगे, कुछ दूसरे लोग सॉल्व करेंगे, कुछ सोसाइटी सॉल्व करेगी, मेरे हाथ में दो सॉल्व करना।
Hmm.
और उसके लिए मैं काम कर रहा हूँ। और मुझे ऐसा पर्सनल बिलीव होता है और ये दिखता है मुझे कि बहुत लोग हैं कि वो अपनी अपनी रियलिटी को जानने के बाद भी अपनी दो प्रॉब्लम से सॉल्व कर रहे हैं और वो काम कर रहे हैं और अपने साथ साथ अपनी टीम्स को भी आगे लेके जा रहे हैं, अपने साथ साथ अपनी सोसाइटी को भी आगे लेके जा रहे हैं और वो एक लार्जर चेंज बनेगा। मुझे नहीं पता कि ये गवर्नमेंट चेंज बनेगा, फॉरेन पॉलिसी चेंज बनेगा, ये बड़े बिजनेस पॉलिसीज़ की वजह से चेंज बनेगा, पर डेफिनेटली एक मूवमेंट जो पीपल्स मूवमेंट बोलते हैं वो मिलके ज़रूर चेंज बनेगा।
हम्म हम्म
And that is happening in smaller smaller societies.
ठीक।
So ये मेरे अंदर का ऑप्टिमिस्ट ये नोटिस करता है और ये देखता है और ये मुझे चाहिए। तो मैं थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ कि येस हमारे पास बैड न्यूज़ बहुत है, येस हमारी प्रॉब्लम्स बहुत है, पर मुझे प्रॉपर बिलीफ है कि हम गुड न्यूज़ सोसाइटी होने के बाद भी जीत जाएंगे।
हम्म ठीक है, अब मैं एक और काउंटर दूं।
बिल्कुल
ठीक है, जो मैंने अभी आपको पिछले आधे घंटे में बताया, how much of it did you know? Stunting, linguistic problem, market fragmentation.
thirty forty percent of it, not like a lot of it.
जो लोग गांव में हैं जिनके साथ मैंने काम किया है, they don't even realize that it is a problem.
I agree.
Education, तो अगर आपके पास एजुकेशन प्रॉब्लम कोई देख नहीं रहा है, स्टंटिंग का प्रॉब्लम कोई देख नहीं रहा है, देखो food, education, these are the primary things. Health, health, I have not even touched health.
No under but वो चेंज हो रहा है। मैं लोग गाँव गाँव में भी जब आप जाते हो, मैंने बहुत गाँव में काम किया है, ठीक है, बिकॉज मैं आ, मेरा डिस्ट्रीब्यूशन कंज्यूमर गुड्स का गाँव गाँव में था।
Hmm
मैं ऐसे ऐसे गाँव में भी गया हूँ जहाँ पे दस हज़ार लोगों की पॉपुलेशन है, राइट, बहुत छोटी जगह।
hmm
और मैंने ये नैरेटिव चेंज होते हुए देखा है, sorry I am cutting but this is what is, मैंने एक नैरेटिव चेंज होते हुए देखा है कि वहाँ पे अब एक प्राइमरी नीड है कि हाँ मैं नहीं पढ़ पाया और मुझे हमेशा खेती ही करनी थी क्योंकि मेरे को पता है कि पढ़ाई लिखाई से कुछ होगा नहीं, इतनी दूर जाना है, पर मैं मेरे बच्चे को पढ़ाऊंगा क्योंकि उसको फ़ोन चलाना आ जाएगा, बहुत छोटा सा, और वो पढ़ा रहे हैं।
नहीं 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 हम्म हम्म हाँ, इंपॉर्टेंट पॉइंट जी। वो पढ़ाई किस लैंग्वेज में हो रही है? उसके नेटिव डायलेक्ट में हो रहा है या फॉर्मल कन्नड़ा और formal Tamil, which his kid can't even understand.
Yeah, but it's starting.
See, how do you know that the education you're getting is actually worth the output that you expect from your kid?
Understood and agree to the point कि जो हमें हंड्रेड परसेंट चीज़ें मिलनी चाहिए, ठीक है, वो नहीं मिल रही, पर जो हम एब्सोल्यूट कुछ नहीं थे ना, उससे एक लेवल ऊपर आ रहे।
Hmm. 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 Huh. But see, that's not going from, si- si- but it, it's gonna take too long to get like that.
But it starts like that, it will accelerate.
They, so it's like, see, you look at other societies, they've gone from cycles to um, uh, cars in about somewhere between 20 to 150 years.
Hmm.
Hmm?
At this rate, at the natural rate of growth without the kind of acceleration that industrialization brings in development, you're going to grow it. It's going to take you at least two, three hundred years to even get to a Western level of subsistence income.
I disagree and I tell you why again. बहुत मज़ा आ रहा है मुझे, सॉरी बट okay राइट।
Mm-hmm. हाँ, हाँ, no, this is good. This is good. हाँ.
अगर आप india का एक पैटर्न देखो, ठीक है, this is again me being the person who has looked at India from a very optimistic lens, and okay, और मैं बहुत रैशनल पॉइंट पे बात कर रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि ओ मैं डिसएग्री करता हूँ कि कुछ प्रॉब्लम में नहीं, हम तो बहुत बढ़िया है, कुछ भी नहीं बोल रहा, बहुत अगर आप देखो पूरे वर्ल्ड में कुछ कंट्रीज ऐसी होती है जिनका एवोल्यूशन होता है, प्रोसेस। हम पहली सीढ़ी पे, फिर दूसरे नंबर पे जाते हैं, फिर तीसरे नंबर पे जाते हैं, फिर चौथे नंबर पे जाते हैं, ऐसे ऐसे करते करते हम सौ नंबर पे आते हैं, राइट, ऐसे। और कुछ कंट्रीज होती है जो लीप फ्रॉग करती है कुछ चीज़ों में, कि हम पहली सीढ़ी पे फिर सीधे छलांग मारेंगे सातवीं पे, फिर छलांग मारेंगे पंद्रहवीं, फिर पंद्रह से छलांग मारेंगे सौ पे, ठीक है, लीप फ्रॉग होती है, राइट।
बिल्कुल।
india का अगर पैटर्न देखो, हम post independence, pre independence was very bad time for us, and pre your colonization of history like this British times, उस टाइम में तो हम वर्ल्ड लीडर्स थे, वो तो अलग ही एरा है, राइट। पोस्ट इंडिपेंडेंस, क्योंकि हम लोग हमेशा से स्टार्व्ड रहे हैं basic necessity, basic hygiene, basic जो सिक्योरिटी बोलते हैं, health security, food security, education security, हम बहुत स्टार्व्ड रहे हैं बेसिक टेक्नोलॉजी के। इसकी वजह से हमने बहुत जगह सिर्फ लीप फ्रॉग किया है।
हम्म।
हम पहले लेवल पे थे, उसके बाद दूसरे लेवल, तीसरे लेवल, जैसे अमेरिका पे इवोल्यूशन हुआ, एक से दो, दो से तीन, चार, हम लोगों ने लीप फ्रॉग एक से सीधे पाँच, पाँच से दस।
हाँ।
मैं छोटे छोटे एग्जाम्पल्स दूंगा, जैसे बहुत एग्जाम्पल आई थिंक पूरा india बात करता है तो I will give it again. Finance system, right, America में पहले बहुत ज़्यादा, ठीक है, एक एक करके धीरे धीरे बैंक्स खुले। पहले अनऑर्गेनाइज लेंडिंग स्टार्ट हुई आसपास से, फिर बैंक्स खुलने लगे, फिर बैंक से डिजिटलाइजेशन हुआ, डिजिटलाइजेशन से अब धीरे धीरे बढ़ते आ रहे हैं। india कभी बैंक अकाउंट ही नहीं थे, डायरेक्ट डिजिटलाइजेशन, राइट। तो हम लीप फ्रॉग कर गए, हम चार स्टेप खेले ही नहीं, हमने डायरेक्ट यूपीआई पे आ गए, हर किसी के पास यूपीआई, पेटीएम, जीपे, फोन पे आ गया, राइट।
राइट।
तो लीप फ्रॉग कर गए। तो जो अमेरिका को जिस चीज़ को करने में चालीस साल लगे, india ने वो आठ सालों के अंदर अंदर कर दिया, ठीक है।
करेक्ट।
तो इवोल्यूशन हुआ, लीप फ्रॉग कर गए, ठीक है, दैट इज वन, क्योंकि हमारे पास बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं था, तो डायरेक्ट लोग लाने वो था, ठीक है।
राइट। हाँ।
फिर बात करते हैं नेशनल आइडेंटिटी की, ठीक है। अमेरिका में पहले सबको पर्चा दिया जाता था, फिर पहले बर्थ सर्टिफिकेट गेम आया, पर्चा देने लगे, फिर उसके बाद आइडेंटिटी बनी, फिर पासपोर्ट बना, फिर कार्ड्स बने, राइट, मल्टीपल।
India ने ये जो एवोल्यूशन उनको पचास साल लगे हम्म। वो करा ही नहीं, india ने दस साल में ही खत्म कर दिया, क्योंकि डायरेक्ट ही आधार कार्ड दे दिया, india स्टैक बन गया, तो हम उसमें भी एक लेवल आगे बढ़ गए।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
ठीक है, तो जब आपका एग्जाम्पल लो कि जैसे आधार कार्ड हो गया, वैसे आपका यूपीआई होगा, इसी तरह से जो चीज़ें हैं ये सब अगर इंटरनेट कनेक्ट करेगी तो हम हेल्थ केयर में भी, आज तक हमारे पास हेल्थ केयर नहीं है, लेकिन हम डायरेक्ट एक ऐसे सिस्टम तक पहुंच सकते हैं जहाँ पे इंडिविजुअलाइज सबका डेटा गवर्नमेंट ऑफिस में पहुंच जाए और आप जाओ, आपका सिर्फ आधार कार्ड लेके या आपका एक India connectivity whatever health card बनेगा उसको लेके डायरेक्ट आपको ज़िंदगी में क्या क्या प्रॉब्लम्स हुई वो एक झटके में डॉक्टर को पता चल जाए, तो आपका हेल्थ सिस्टम ऑटोमेटिकली अगले दस साल में लीप फ्रॉग कर जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें जो india मुझे लगता है लीप फ्रॉग कर जाएगी। जैसे another example is telecommunication, right?
Hmm.
Basic infrastructure, basic need कि लोग एक दूसरे से कनेक्ट करना चाहिए।
हम्म।
पहले आता था लैंडलाइन, फिर आया ब्रॉडबैंड, फिर आया वाईफाई, ठीक है, ये india ने किया ही नहीं, डायरेक्ट हाथ में फ़ोन, जियो कनेक्टिविटी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जहाँ जो चीज़ अगेन अमेरिका में बीस साल लगे वो india में चार साल में जियो ने ख़त्म कर दी।
हम्म। Right.
तो मुझे लगता है कि यस, हमारी दो सौ तीन सौ साल की प्रॉब्लम्स हैं, पर हम लोग हमेशा से कुछ चीज़ों में क्योंकि हम स्टार्व्ड रहे हैं, हम लीप फ्रॉग कर देते हैं, तो हमें वो दो सौ साल नहीं लगने वाले, हम लीप फ्रॉग कर जाएंगे।
Hmm. Hmm. Okay, now the counter, Purva Paksha. All that you've told me is the services-based thing.
Hmm.
Just because a guy can now talk to another guy on a phone from anywhere, has his income gone up?
It will.
Th- there is a fundamental basis for industrial development.
Hmm.
Education, uh, basic healthcare, and uh, uh, law and order.
Yeah.
We're focusing on all the wrong things here. The next election is going to be fought on the Uniform Civil Code. It is not going to be fought on basic education, basic healthcare, or basic law and order. Karnataka election किस किस मुद्दे पे जीता गया था कि जो आ, आ, था बोम्मई वो बहुत बोरिंग इंसान है, वेर सिद्धरामैया मास लीडर हैं और डी के शिव कुमार डायनामिक लीडर हैं। आप मेरे को पिछले पंद्रह साल में एक इलेक्शन दिखाइए जिस पे स्लोगन्स नहीं, हम्म, अच्छे दिन नहीं, basic education, basic health care and basic, what is the third one, law and order के मुद्दे पे फाइट किया गया है।
Law and order.
See, if you win an election on this, you can say that you've reached critical mass. If you have not won an election on it, then society has not reached that critical mass of self-awareness. You may be right, I may be wrong. But I may be right and you may be wrong.
Fair.
I don't, my personal belief is we have not reached that. Your belief is that we have reached that.
I'm not saying we've reached that. I'm saying we, we, we are re, we're re, it's changing.
We may have.
We're reaching.
So right now it's a hypothesis.
Yeah.
I, I'm just, you're playing the optimist role, I'm playing the pessimist role.
A pessimist. Yeah, exactly.
So let's see.
Let
Even 60% would be a huge thing.
<laughs> I'm excited. On that pod, on that note, I want to end this podcast. It was pleasure talking to you. I really
The pleasure was all mine. Thank you, because this was such a fantastic one. Because, you know, when we take it down to the basics, which everybody just assumes, you miss out so much context, right? And this was so much more fun because we actually got down to the nitty gritty of it, especially, you know, trying to make Mukesh Ambani and Anand Mahindra kill each other.
Anand Mahindra, that was the fun part. That was really good.
Yeah. <laughs>
<laughs> But thank you so much. I really enjoyed. And I want to take this opportunity to actually catch you off guard by saying that, hey, I want to do this again.
hmm. Yeah.
And we're doing like a series of podcasts. I want to have you on Figuring Out again because there's, in this whole conversation, I found out at least six, seven more topics that I want to go deep down with you because I really enjoy talking to you. And I believe that you have such great depth of knowledge that I, that everybody in my
मेरा can you see मेरा सर अभी बलून की तरह बड़ा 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 हो जा रहा है।
<laughs> No, for real. I, I genuinely believe it. So I think everybody, all my viewers are gonna benefit from it at really big scale. So we wanna have you again. Thank you so much for being on Figuring Out.
Absolutely, I'd love to. Thank you.
Thank you so much for watching this episode till the end. Please हमें कमेंट्स में बताओ कि ऐसे और कौन-कौन से गेस्ट हैं जो आप देखना चाहते हो figuring out पर। एंड प्लीज़ जाने से पहले सब्सक्राइब कर लो, शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो एंड एटलीस्ट एक इंसान के साथ ये शेयर करो और उसको बताओ कि यहाँ की कॉन्वर्जेशन उसकी लाइफ कैसे चेंज कर सकती है, because one conversation can give you so many ideas and out of the so many ideas अगर तुम एक पे भी इम्प्लीमेंट कर जाओगे तो तुम अपना इंडियन ड्रीम जल्दी अचीव कर लोगे। Thank you so much. Until the next episode, keep figuring out.